आज के समय में हर किसी को ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा चाहिए, पर वह कैसे मिलेगा ये ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होता है। ये साधारण सी बात है, शेयर बाजार में अगर हम कोई ऐसी कंपनी ढूंढ कर निकलते हैं जिसमें हमें अच्छे रिटर्न के साथ ही साथ बोनस शेयर और डिविडेंड जैसी सुविधाओं भी मिल रही है, तो आप एक ही कंपनी में निवेश करके कई प्रकार से मुनाफा कमा रहे हैं। और आज हम आपके लिए एक ऐसा ही ज़बरदस्त बोनस शेयर बांटने वाला स्टॉक लेकर आए हैं, बोनस शेयर कंपनी। अगर आप भी किसी एक ऐसे स्टॉक की तलाश में हैं जिसमें निवेश करते ही आपको मुनाफा मिले, तो आप सही आर्टिकल पर आए हैं। और हम हमेशा ऐसे ही ज़बरदस्त मुनाफे वाली खबरें अपने व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आप तक पहुंच जाते हैं। ऊपर दिए गए लिंक के माध्यम से अभी जुड़े हमारे free share market WhatsApp group से। आज हम जिस स्टॉक की बात करने वाले हैं यह एक सॉफ्टवेयर निर्माता सेक्टर की तगड़ी कंपनी है, Sonata software limited bonus share. जी हाँ दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर कंपनी का नाम है सोनाटा सॉफ्टवेयर लिमिटेड। बीते कारोबारी दिन में इस सॉफ्टवेयर निर्माता कंपनी ने अपने पोजिशनल निवेशकों के लिए बोनस शेयर का ऐलान कर दिया। बोनस शेयर में आपको कंपनी की ओर से एक निश्चित संख्या में मुफ्त शेयर दिए जाते हैं। ठीक इसी प्रकार इस कंपनी ने अपने निवेशकों को वन रेशियो वन के अनुपात में बोनस शेयर देने का ऐलान किया है और ये दिवाली त्योहार से पहले ही आपको प्रदान कर दिया जाएगा। इससे पहले साल 2022 यानी पिछले साल निवेशकों को इस कंपनी ने थ्री रेशियो वन के अनुपात में बोनस शेयर दिया था, यानी प्रति तीन इक्विटी शेयर पर एक मुफ्त बोनस शेयर। पर वही इस बार प्रतिनिदेशक को उनके मौजूदा हर एक शेयर पर एक बोनस शेयर मुफ्त दिया जाएगा, जिसके अनुसार अगर आपके पास कंपनी के कुल 100 शेयर मौजूद हैं तो रिकॉर्ड डेट के बाद आपके पास कंपनी के कुल 200 शेयर हो जाएंगे। कंपनी का हाल। निवेश से पहले किसी भी कंपनी के फंडामेंटल और व्यापार को समझना बहुत जरूरी है। यह जरूरी बात जान लीजिए कि सोनाटा सॉफ्टवेयर लिमिटेड कंपनी के कुल करीब इकतालीस प्रतिशत हिस्सेदारी गिरवी पड़ी हुई है। बीते दो दिनों से बोनस शेयर की खबर के चलते कंपनी के शेयर थोड़ी तेजी के साथ एक हज़ार एक सौ इकसठ रुपये पर कारोबार कर रहे हैं। और वही इस साल अब तक इस कंपनी ने निवेशकों का पैसा डबल कर दिया है और सौ प्रतिशत तक का मल्टी बैगर रिटर्न दे चुका है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।